हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamlesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स यहाँ पर ITI परीक्षा कब होगा उस पर बात करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर जितने भी छात्रों का आईटीआई का परीक्षा अभी तक नहीं हुआ था और जिन छात्रों का ITI first year second year all back परीक्षा का एग्जाम नहीं हुआ था, क्योंकि इनका यहाँ पर जो अप्रैल में एग्ज़ाम हुआ था वो आप लोगों का बहुत से स्टूडेंट का एग्ज़ाम कैंसिल भी कर दिया गया था, जो कि कोविड नाइन्टीन की वजह से। बट यहाँ पर एक बार फिर से आप लोगों का एग्ज़ाम होना है, जो कि जुलाई के लास्ट वीक में होना है। तो इसका डेट कब आएगा और कौन से डेट को आप लोगों का एग्ज़ाम होगा और आईटीआई का सीबीटी एग्ज़ाम का फीस भी पेमेंट कर दिया है, तो आगे उसका क्या प्रोसेस होगा, फाइनली सभी बात पर यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो आपको वीडियो कंप्लीट देखना तभी आपको मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे एक लाइक कर लें, साथ में चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, उसे दबा लेना है और साथ में बेल घंटी को ऑल पर प्रेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ITI exam के बारे में समझते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात करते हैं कि जितने भी छात्रों का आईटीआई का फर्स्ट ईयर है, सेकेंड ईयर है, ठीक है, इनका जो एडमिशन हुआ है वो 2019 से लेकर 2021 में हुआ है, ठीक है, और जिनका सेकेंड ईयर है उनका 2018 से लेकर 20 में हुआ है। तो ऐसे छात्रों का जो यहाँ पे एग्जाम होगा यह सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से आप लोगों का एग्जाम होगा और यह आपका होता है एनुअल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका एनुअल का एग्जाम होता है यह आप लोगों का trade theory workshop calculation and science employability skill, यह आप लोगों का सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से होगा। और आप लोग अगर इंजीनियरिंग ड्राइंग ट्रेड प्रैक्टिकल में है तो आप लोगों का जो इसका एग्जाम होगा इसका आप लोगों का सेल्फ सेंटर से ऑफलाइन माध्यम से इसका एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। बट बात आता है कि आप लोगों का परीक्षा कब होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का जो एग्जाम का फीस है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का सीबीटी का चार्ज होता है जो कि आपको तीन सौ छिहत्तर रुपये पे, पे करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप लोगों का चौदह जुलाई तक आप लोगों का लास्ट डेट था। तो यहाँ पर I hope सभी स्टूडेंट यहाँ पर अपना फीस पेमेंट कर दिए होंगे, क्योंकि पहले भी मैं आपको वीडियो के माध्यम से आपको बताया था कि आप लोगों का फीस पेमेंट हो रहा है और आपका लास्ट डेट ये है। तो आप लोग अपना फीस पेमेंट कर लिए होंगे। तो आपका जब फीस पेमेंट करते हैं फ्रेंड्स तो आप लोगों का लगभग एक वीक या टू वीक के बाद आप लोगों का एग्जाम होता है, क्योंकि आप लोगों का जो छात्र यहाँ फीस पेमेंट करते हैं उनका एक लिस्ट जारी होता है और उस लिस्ट में आप लोगों का एग्जाम डेट, आपके आईटीआई सेंटर का नाम और इसके बाद आपका एग्जाम कितने बजे कौन से जोन में आप लोगों का होगा उस पर आप लोगों का सारा डिटेल्स आप लोगों का दिया रहता है। इसके बाद आप लोगों का एक हॉल टिकट भी जनरेट किया जाता है जो कि N C B T M I S से आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। और आगे जैसे ही आप लोग का एडमिट कार्ड आएगा वैसे मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊँगा कि आप लोगों का हॉल टिकट आ चुका है, आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले, चैनल से जुड़े रहिए, तभी आपको मालूम हो पाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों का उसके बाद आपका सीबीटी का हॉल टिकट आएगा, उस पर भी आप लोगों का टाइम टेबल दिया रहेगा, जो कि trade theory, workshop calculation and science employability का आप लोग एग्जाम कब होगा, कौन से डेट को होगा, कौन से जोन में होगा, कौन सी तारीख को होगा, सब आपका मेंशन किया रहेगा। और यहाँ पर आपको हॉल टिकट जब लेकर जाएंगे तभी आपको वहाँ पर प्रवेश मिलेगा आपके सेंटर पे, ठीक है, तभी आप लोग एग्जाम दे पाएंगे, अन्यथा आप लोग एग्जाम नहीं दे पाएंगे। और सीबीटी का हॉल टिकट आप लोगों का तब आएगा जब आप लोगों ने सीबीटी का जो तीन सौ छिहत्तर रुपये फीस पेमेंट किए हैं, तभी आप लोगों का हॉल टिकट जारी किया जाएगा। और यहाँ पर बात आता है जितने भी छात्र ITI सेमेस्टर और बैक परीक्षा के स्टूडेंट हैं तो उनका जो एग्ज़ाम होगा यहाँ पर पहले आप लोगों का एनुअल का एग्ज़ाम हो जाएगा जुलाई में, इसके बाद आप लोगों का सेमेस्टर और बैक परीक्षा का एग्ज़ाम लिया जाएगा। यानी आपका जो एनुअल का एग्ज़ाम है वो पंद्रह से अट्ठारह दिन तक आप लोगों का चलेगा, जुलाई के लास्ट वीक से लेकर अगस्त के फर्स्ट वीक तक। तो यहाँ पर आप लोगों का जो सेमेस्टर और बैक परीक्षा का एग्ज़ाम होगा वो एनुअल के पंद्रह से अट्ठारह दिन के बाद ही आप लोगों का सेमेस्टर और बैक परीक्षा का एग्ज़ाम लिया, यानी आप लोगों का पंद्रह तारीख पंद्रह अगस्त के बाद ही आप लोगों का जितने भी सेमेस्टर और बैक परीक्षा के स्टूडेंट हैं उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। बट अभी तक आप लोगों का आईटीआई का जो टाइम शेड्यूल है वो अभी तक जारी नहीं किया गया है। और आगे जैसे ही आप लोगों का जारी होता है वैसे मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊँ कि आप लोगों का टाइम टेबल आ चुका है, आपका परीक्षा इस दिन से लिया जाएगा। क्योंकि आप लोगों का अभी डीजीटी भी कंफर्म नहीं किया है कि आप लोगों का जुलाई के लास्ट वीक तो बोला है, बट जुलाई में कौन सी तारीख को आप लोग परीक्षा लिया जाएगा ये नोटिस नहीं जारी हुआ है। तो आप लोग अपना फीस पेमेंट कर दिए हैं तो आप लोगों का जल्द से जल्द ही आप लोगों का जो एक वीक के अंदर ही आप लोगों का जो लिस्ट है वो सीबीटी के एग्जाम देने का, तो आप लोगों का वो लिस्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद आप लोगों का लगभग एक हफ्ते में ही आप लोगों का हॉल टिकट भी जारी कर दिया जाएगा। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहें, जैसे ही आपको कोई भी जानकारी आता है तो वैसे मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊँगा।